तो दोस्तों मेरे घर में कई दिनों से ये इस तरीके का जो गन वाला जो लाइटर होता है वो मेरे घर में पड़ा हुआ था। तो ये लाइटर फ्रेंड्स ख़राब हो चुका है। इस लाइटर का काम सिर्फ इतना था कि इसकी ट्रिगर दबाने पे आगे से आग निकलता था और इससे हम सिगरेट वगैरह जला सकते थे या फिर पटाखे वगैरह में भी आग लगा सकते थे। तो इसका काम इतना था। अभी फ्रेंड्स ये दोस्तों ये ख़राब हो चुका है और यहाँ पर इसी गन की मदद से हम यहाँ पर इसको मॉडिफाई करके diwali वाली गन बनाने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स फटाक से वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं हम इसको किस तरीके से बनाते हैं। तो दोस्तों इस गन को बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे मैंने इस गन को ले लिया है और अभी इसको हमको ओपन कर देना है और इसके अंदर के कुछ पार्ट्स को हम यहाँ पे निकाल देंगे। और जैसा कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इसके नीचे के साइड में एक वेट लगा हुआ है लोहे का, जो कि इस गन को भारी बनाने काम में आता है। और ये ऊपर इस तरीके से आप देख सकते हो ये जो गैस की टंकी होती है वो है, तो इसके अंदर ही हमारा गैस भराता है। और ये लाइटर है, इसकी मदद से ही इसमें जो है कि गैस में स्पार्क होता है तो गैस में आग लगती है। तो ये गन हमारा काम करता है। और ये ऊपर इस तरह की प्लास्टिक दी हुई है, इसे भी मैं यहाँ पे निकाल दे रहा हूँ। और जो इसकी ट्रिगर है इसे मैं यहाँ पे लगे रहने दूंगा। तो चलिए फ्रेंड्स अभी यहाँ पे इसके ऊपर के मैं कुछ चीज़ों को जो कि बीच में आ रहा है, जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो प्लास्टिक का टुकड़ा, इसे मैं काट करके हटा दे रहा हूँ। तो जैसा कि ये गन स्टील की दिख रही है, मेटल की दिख रही है, लेकिन ये मेटल के है नहीं, ये प्लास्टिक की गन है। तो यहाँ पर इस तरीके प्लास्टिक को मैं काट करके हटा दे रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे मैं एक स्टील का पाइप लगाने वाला हूँ। तो इस पाइप को लगाने में कुछ दिक्कत ना हो, इसीलिए मैं बीच में जितनी भी सारी चीज़ें हैं उसे मैंने हटा दिया है। और ये जो इसका दूसरे तरफ वाला हिस्सा है, इसके भी बीच के मैंने सारी चीज़ों को, जो भी बीच में चीज़ें थी उन सभी को हमने कटिंग करके हटा दिया है। अभी ये बीच का हिस्सा बिल्कुल खाली हो चुका है। अभी यहाँ पे पाइप को हम आराम से फिट कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे जो खुजली करने वाली जो स्टिक होती है इसको हमने ले लेना है और इसमें स्टील की पाइप इस तरीके से लगी होती है और इस पाइप को हम इसके ऊपर यहाँ पर सेट कर देंगे। तो इसको सेट करने के लिए सबसे पहले गन के हिसाब से हमने नाप लेकर के इसको यहाँ से हमें कटिंग कर देना है। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं इसमें निशान लगा दे रहा हूँ। अब दोस्तों इसको निशान लगा देने के बाद यहाँ पे मैंने इसे कटिंग कर लिया। अब दोस्तों इसको हमें इसके अंदर फिट करेंगे। तो इसको फिट करने के लिए सबसे पहले हम इसमें लगा करके देख लेंगे कि इसके अंदर ये अच्छे से फिट हो पा रही है या नहीं। और अगर नहीं फिट हो पाती है तो आपको दूसरी स्टिक ले लेनी है, उससे थोड़ी पतली या फिर मोटी, जिस भी तरीके की स्टिक इसमें फिट हो उस तरीके की आप मार्केट से स्टिक ला सकते हो। तो ये आपको पतली डंडी वाली भी मिल जाएगी, मोटी डंडी वाली मिल जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पे मैंने इस तरीके का चार्ट पेपर ले लिया है और इस चार्ट पेपर को रोल करने के लिए यहाँ पे मैंने जो साइकिल की जो मोटी वाली जो तीली होती है, जो साइकिल के टायर में लगती है, उस तीली की मदद से यहाँ पे मैं इसे रोल कर ले रहा हूँ। और इसको रोल कर देने के बाद ये जो हमने स्टील वाली जो पाइप कटिंग की है, इस पाइप के अंदर इसको हमें डाल देना है। और ध्यान रखना है रोल को हमें इतना मोटा करना है ताकि इस पाइप के अंदर ये टाइटली एडजस्ट हो सके।
तो इस तरीके से हमको इसके अंदर इसे डाल देना है। तो यहाँ पे मैं इसे डाल दे रहा हूँ। अब दोस्तों इसको फेविक्विक से अच्छे से हमको इसको भिगो भिगो के मारना है, मतलब कि अच्छे से इसको हमको फेविक्विक से भिगो देना है, जिससे कि जितना भी बड़ा हमने चार्ट पेपर का रोल बनाया है वो पूरी तरीके से अंदर भीग जाए, तो जिससे कि बहुत ज़्यादा मजबूत और बहुत ज़्यादा ठोस, बहुत ज़्यादा कड़ा हो जाएगा, बिल्कुल प्लास्टिक से भी ज़्यादा कड़ा। तो उसको हमने इस तरीके से भिगो भिगो के मार दिया है, मतलब भिगो दिया है फेविक्विक से, जिससे कि ये कड़ा हो जाए। आप दोस्तों जो स्टील के जो पाइप है इसके बीच में आप देख सकते हैं ज्वाइंट दिख रहा होगा, तो इसके अंदर हम पटाखा डाल करके फोड़ेंगे, जिससे कि ज्वाइंट जो है खुल सकता है, ये फट सकता है। तो इसको थोड़ा और मजबूत करने के लिए यहाँ पे हम धागे की मदद से इसको अच्छे से बांध देंगे, जिसका एक फ़ायदा तो ये होगा कि जो इसका ज्वाइंट है वो मजबूत हो जाएगा और साथ ही साथ जो पाइप को फटने के चांसेस है वो भी कम हो जाएंगे। तो जैसा कि मैं आप लोग वीडियो को लास्ट में बता दूंगा कि ये सेफ़ है या फिर नहीं है, तो अभी आप लोग वीडियो पूरा देखोगे तभी आप लोग पता चलेगा कि इसको बनाने लायक है या फिर नहीं है। तो कुछ लोग कहेंगे तो यार ये तो बहुत स्टील की पतली पाइप है, ये फट सकती है। तो दोस्तों ये आप लोग को पूरा वीडियो देखने के बाद ही पता चलेगा। तो इसके अंदर हमको बेसिकली मिर्ची बम डाल करके बजाना है, इसलिए यहाँ पे मैं इसे थोड़ा धागे की मदद से बांध करके इसके ऊपर फेविक्विक गिरा दे रहा हूँ, ताकि अच्छे से, बहुत ज़्यादा अच्छे से ये मजबूत हो जाए और ये पाइप फटे नहीं। तो धागे की मदद से इसको हमने पूरा बांध दिया। अभी उस पर से मैं फेविक्विक को चिपका दे रहा हूँ ताकि अच्छे से मजबूत हो जाए। और इसके पीछे वाला हिस्सा कुछ हमने इस तरीके से बनाया है और आगे वाला हिस्सा को हमने खुला छोड़ दिया है। अब दोस्तों इसके मिर्ची बम को अंदर हम इस तरह मिर्ची बम ले लेंगे और इसके अंदर डाल करके हम चेक कर लेंगे कि पूरी तरीके से अंदर जा रही है या फिर नहीं जा रही है। और इस तरीके की जो साइकिल वाली तीली है इसको हम पीछे से इस तरीके से पुश करेंगे तो ये मिर्ची बम निकल जानी चाहिए। तो इस तरीके से हमने बनाया ताकि जब भी अंदर बम बजे तो उसका जो वेस्ट मटेरियल होता है उसको बाहर निकालने के लिए हम पीछे से साइकिल की तीली की मदद से खोद देंगे तो ये बम जो अंदर वेस्ट मटेरियल होगा वो बाहर निकल जाएगा। तो पीछे मैंने इतना बड़ा पेपर का टुकड़ा रखा है जिससे कि ये मिर्ची बम पूरी तरीके से अंदर नहीं जा रही है। जो मिर्ची बम के आगे सुतली वो थोड़ा सा बाहर निकली हुई है। तो जब भी मिर्ची बम फट जाएगा तो इस तरीके से पीछे से जो तीली से खोद देंगे तो इसकी जो वेस्ट मटेरियल वाली जो मिर्ची बम है वो बाहर निकल जाएगी। अब दोस्तों इसको हमको क्या करना है, इस गन में फिट कर देना है। तो इस गन में फिट करने के लिए सबसे पहले यहाँ पे हमने इसे लगा दिया है। अब दोस्तों इसको लाइटर को फिट करने के लिए यहाँ पे हमको थोड़ा सा जुगाड़ बनाना होगा क्योंकि लाइटर फिट नहीं हो रहा है। तो सबसे पहले इसके जो वायर है ये आड़ रही है तो इसको हमको कटिंग कर देना है और अब देखता हूँ कि ये फिट हो पाता है या फिर नहीं हो पाता। तो अभी भी दोस्तों यहाँ पे मैं इसे फिट करने की कोशिश कर रहा था तो भी ये फिट नहीं हो पा रहा था। तो अब हमको क्या करना है, सिर्फ लाइटर का मुंह उधर की ओर घुमा देना है। तो अभी मैं इसको पलट दूंगा तो अभी आसानी से फिट हो जाएगा। तो पहले जो तार हमारा इस साइड था, अब जो तार हमारा उस साइड मैंने घुमा दिया है, जिससे कि अभी आसानी से फिट हो जा रहा है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, इसे मैं फिट करके आप लोग दिखा दे रहा हूँ। ये ट्रिगर अच्छे से अब वर्क कर रहा है। तो ये जो हमारी लाइटर है वो फिट हो चुकी है। तो इसको फिट कर देने के बाद अब यहाँ पे मैंने स्टील का जो पाइप हमने कट किया था उसको मैंने हाफ इस तरीके से एक और छोटा सा पाइप कट कर लिया है और इसको मैं गन के ऊपर वाले साइड में लगाने वाला हूँ, क्योंकि ऊपर का कुछ हिस्सा ओपन रहेगा जिससे कि गन के अंदर का पार्ट दिखेगा। तो उसको ढकने के लिए यहाँ पे मैं इसे लगा दे रहा हूँ ताकि गन जो है हमारी वो ख़राब ना दिखे।
तो इसको इस तरीके से पाइप के ऊपर हमें सेट कर लेना है, जैसा कि आप लोग पता चलेगा अभी आगे मैंने इसे किस लिए लगाया है। तो इसको यहाँ पे मैंने इसे लगा दिया है। और अब दोस्तों जब आप देखोगे मैं गन को ऊपर से बंद करूँगा इस तरीके से, तो वो जो स्टील वाली जो पाइप लगाई है वो दिख रही है। तो उस लुक को दिखाने के लिए यहाँ पे मैंने स्टील की पाइप अलग से लगाई है ऊपर से। अब दोस्तों इसको फेविक्विक से मैं यहाँ पे चिपका दे रहा हूँ, क्योंकि इसको खोलते समय इसका कुछ पार्ट टूट गया था, जिससे कि ये गन जो है वो वापस से बंद नहीं हो रहा है। और जो पाइप भी है वो थोड़ी सी मोटी है, जिसकी वजह से हमको इसको गन को इस तरीके से चिपकाना पड़ रहा है इसमें फेविक्विक से, क्योंकि ये बंद नहीं हो पा रहा था गन। तो इसलिए यहाँ पे मैंने इसे फेविक्विक से चिपका दिया है। अब दोस्तों ये हमारा गन कंप्लीट हो चुका है, इसके ट्रिगर भी अच्छे से वर्क कर रही है। तो यहाँ पे सिंपली हम मिर्ची बम डाल के यहाँ पे मैं आप लोग को दिखा दे रहा हूँ। सपोज़ करो ये मिर्ची बम मैंने डाल दिया और डाल के इसको बजा भी दिया है। अब जो मिर्ची बम का जो वेस्ट मटेरियल होगा उसको निकालने के लिए हम क्या करेंगे, पीछे से इस तरीके से खोद देंगे और यहाँ पे गन के पीछे पहले से ही एक होल दिया हुआ था। तो इस होल का काम ये रहता है कि इसके अंदर जो लाइटर होती है उसके अंदर की गैस को भरने के लिए यहाँ पे होल दिया हुआ रहता है, यहीं से गैस को हम भरते हैं। तो अभी इस होल को इस तरीके से यहाँ पे मैंने पीछे एक जो स्टील की पाइप लगाई है वहाँ पे मैंने पीछे से पहले से ही एक होल रखा है। तो इस तरीके से यहाँ पे मैं साइकिल की तीली डाल दे रहा हूँ। तो अंदर जो मिर्ची बम फटी हुई रहेगी, जो उसका वेस्ट मटेरियल रहेगा, उसको इस तरीके से हम खोद करके बाहर निकाल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अभी इसकी टेस्टिंग करेंगे और देखेंगे किस तरीके से चलता है। तो दोस्तों इसको चलाने के लिए यहाँ पे हमने मिर्ची बम ले लिया है और मिर्ची बम को हम आगे से थोड़ा छील लेंगे ताकि इसको जलाने के बाद थोड़ा सा वक्त मिल जाए हमको, क्योंकि अगर आप नहीं छीलोगे तो ये मिर्ची बम जलाते ही मन तुरंत से बच जाएगी। तो इसको हमको आगे थोड़ा छील लेना है ताकि इसको जलाने के बाद थोड़ा सा वक्त मिल जाए और उसके बाद इस मिर्ची बम को हम इसके अंदर डाल देंगे और देखते हैं कि इस मिर्ची बम के झटके को ये जो हमारा स्टील के अंदर जो पाइप लगाई है हमने वो झेल पाता है या फिर ये फट जाता है। तो उसको हम यहाँ पर टेस्ट करने वाले हैं। और दोस्तों आप ऐसा कुछ भी घर पे मत ट्राई करना, क्योंकि मैं आप लोग बता दे रहा हूँ ये केवल मैं एक्सपेरिमेंट के लिए वीडियो बना रहा हूँ, ये पूरी तरीके से सेफ नहीं है। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सकते हो diwali वाली गन बनाई है, इसीलिए यहाँ पे मैंने इसमें पटाखा डाल करके चलाया है। तो अभी दोस्तों ये एक बार में पूरी तरीके से टेस्टिंग नहीं हो पाया। फिलहाल से मैं इसको पीछे से तेली की मदद से यहाँ पे मैं इसे खोद करके आप लोग दिखा भी दे रहा हूँ कि अंदर जो वेस्ट मटेरियल होगा पटाखे का उसको हम किस तरीके से बाहर निकालेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे मैं इसे एक बार और ट्राई करने वाला हूँ, क्योंकि मुझे शक है कि ये रिस्की भी हो सकता है, ये टूट भी सकता है। तो उसी चीज़ को दिखाने के लिए मैं इस वीडियो को बनाया हूँ कि आपको ऐसी कोई चीज़ घर पे बनानी है या फिर नहीं बनानी है, तो आप पहले से वीडियो में देखे रहोगे तो आपको आइडिया रहेगा। तो उसी आइडिया को शेयर करने के लिए यहाँ पे मैं इसे आप लोग को एक बार फिर से चला करके दिखा दे रहा हूँ कि ये इसको बनाना सेफ है, है या फिर नहीं सेफ है। तो चलो यहाँ पे मैं इसे चला करके दिखा रहा हूँ।
तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, जैसे ही इसके अंदर का जो मैंने दोबारा पटाखा बजा करके चलाया है तो अंदर की जो पाइप है वो फट गई है और फट के इस तरीके से वो गन से बाहर भी निकली, पता नहीं कौन से रफ्तार से बाहर निकली कि किस तरीके से पाइप बाहर निकली। पाइप तो बाहर निकल गई लेकिन गन हमारा अभी भी बंद ही है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स इसको बनाना सेफ़ नहीं है। आप प्लीज़ फ्रेंड्स इसे घर पे मत बनाना। मैं आप लोग को केवल एक्सपेरिमेंट करके दिखा रहा हूँ जिससे कि आप लोग को एक बेसिक से आइडिया लग जाए कि उस तरीके के पाइप में आपको ये गन बनाना इस तरीके से सेफ़ होगा या फिर नहीं होगा। हाँ, हालांकि अगर आपके पास थोड़ी मोटी चद्दर वाली पाइप है तो आप इसे बना सकते हो। फिलहाल से पतली चद्दर वाले पाइप थी तो इसको बनाना सेफ़ नहीं है। मैंने सिर्फ एक्सपेरिमेंट के लिए और नॉलेज पर्पज़ के लिए इसे बनाया था और फ़न के लिए बनाया था। तो दोस्तों आप लोग को ये मेरा एक्सपेरिमेंट कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताना। तो चलिए फ्रेंड फिलहाल के लिए आज के लिए बस इतना ही। तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर ना हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो चलिए फ्रेंड फिर मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।